मैं श्रीदत्त शर्मा Shiksha Vidhi के सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत करता हूँ। आदरणीय दर्शकगण, आपने मेरा पहला वीडियो भारतीय संस्कृति और योग विज्ञान भाग एक अवश्य देख लिया होगा। हो सकता है वो सब देखने के बाद आपके मन में किसी तरह की जिज्ञासा आई हो, कुछ आप जानना चाहते हो, आपके मन में कोई सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स में जाके अपना सवाल हमें भेज सकते हैं, हम आपको उसका यथोचित जवाब अवश्य देंगे। इन्हीं वीडियोज़ की एक श्रृंखला के रूप में आज मेरा दूसरा वीडियो आज यहाँ पे तैयार करके आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहे हैं। आशा है आपको ये भी पसंद आएगा। मैं आप सभी को कुछ ऐसी बातें भी कहना चाहता हूँ जो शायद आपने अभी तक उसके विषय में सोचा है, नहीं सोचा है, ये मैं नहीं जानता। हमें इस दुनिया में कुछ और जानने से पहले अपने आप को जानना चाहिए। शायद हम सब अपने आप को नहीं जानते हैं, इसी कारण से हमारी बहुत सारी समस्याएं हमारे साथ जुड़ी रहती हैं। एक ही वीडियो में तो सब कुछ क्लियर कर देना, स्पष्ट कर देना शायद संभव नहीं है, लेकिन इस सीरीज में हम आपके समक्ष सभी बिंदुओं पर धीरे-धीरे प्रकाश डालते रहेंगे और आपको ये सब चीज़ें बिंदुवार समझाते रहेंगे। आशा है आपको अपने आप को समझने में सुविधा होगी और आप अपने भ्रांति दूर करके सभी तरह के निर्णय जीवन से संबंधित लेने में सक्षम होंगे। आज योग विषय पे कुछ भी बोलने से पहले हम थोड़ा सा मन के बारे में बात करेंगे। मन है क्या? ऐसा माना जाता है मन, बुद्धि, चित्त और अहंकार चार जो ये तत्व हैं ये सक्रिय रहते हैं, लेकिन ये सूक्ष्म है क्योंकि योग स्थूल से सूक्ष्म की ओर जाने की विधि है। स्थूल जो हमें दृश्य दिखाई देता है जगत, वो स्थूल है, और जो दिखाई नहीं देता है परंतु इस स्थूल, इस दृश्य जगत को संचालन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं बिल्कुल सूक्ष्मता से, जो हमें क्रियाशील रहते हुए भी दिखाई नहीं देते हैं, वो सूक्ष्मता की ओर ले जाने का ये प्रयास है। और उस सूक्ष्मता को जब आप समझ लेंगे तो आपको अपना जीवन संवारने में बहुत मदद मिलेगी। जैसा कि हमने कहा, मन, बुद्धि, चित्त और अहंकार। तो आज हम केवल मन के बारे में बात करेंगे। इसमें जो मन है वो विचारों का केंद्र बिंदु होता है। हमारे शरीर में पांच कर्मेंद्री और पांच ज्ञानेंद्री हैं।
और ये सभी इंद्रियाँ सक्रिय रहती हैं मन के आधार पर। शरीर से हाथ, पांव, जो भी हमारी कार्य करने वाली इंद्रियाँ हैं वो उसी दिशा में काम करती हैं जैसे हमारे मन का विचार होगा। यानी मैं पूरे ये आपको एक ही लाइन में स्पष्ट करूं तो आप ये मान सकते हैं कि आपके संपूर्ण जीवन का केंद्र बिंदु मन हो जाता है। इसलिए मन को समझना और मन को शुद्ध करना और मन के ऊपर नियंत्रण करते हुए इंद्रियों के क्रियाशीलता पे नियंत्रण करना, ये हमारा पहला जरूरी कार्य है। तभी हम सफलतापूर्वक किसी एक निश्चित दिशा में काम कर सकते हैं। मन ही वो बिंदु है जिसके आधार पर आप संपूर्ण जीवन के सभी प्रकार के निर्णय लेंगे, अपना दृष्टिकोण बनाएंगे और आगे बढ़ेंगे। इसलिए मन के ऊपर आपको ज़्यादा फोकस करना होगा। जैसा मैंने आपको बताया, विचार यानी संकल्प और विकल्प, इसका जो उभरता है आदमी के मन में, वो केंद्र बिंदु है आपका मन। और यदि आपके संकल्प और विकल्प, इन पे आपका कोई नियंत्रण है ही नहीं, विचारों पे कोई नियंत्रण है ही नहीं, तो मैं ये दावे के साथ कह सकता हूँ कि आप कभी भी सफल नहीं हो पाएंगे। जीवन में सफलता पाने के लिए आपके मन पर आपका नियंत्रण हो, आपके विचारों की सही दिशा हो और सही दिशा में निर्णय लेकर के अपने विचारों पर दृढ़ता से पालन करने की आपकी अक्षमता हो। अगर आप इतने सक्षम हैं कि आप अपने विचारों के अनुरूप कार्य कर सकते हैं और आगे बढ़ सकते हैं तो आप निश्चित तौर पर सफल होंगे। इसीलिए हम जब योग की परिभाषा पढ़ते हैं उसमें भी सबसे पहले यही बताया गया कि मन का रोकना और उसको ईश्वर में विलीन करना, यही योग है। तो जब हम मन को रोकने लगते हैं, मन को रोकने का अर्थ ये है कि ये बेलगाम हो के कहीं भी ना भागता फिरे और उसको हर दिशा में बेवजह जो भागते दौड़ते रहने की जो इसकी आदत है, उसको रोकने का प्रयास करना और ईश्वर में लगाना, ये योग है। इसका कहने का भावार्थ यही है। तो जब हम इस मन को रोकने लगते हैं तो उस वक्त हमें कुछ अलग-अलग अवस्थाओं का सामना करते हैं, हमारी अलग-अलग अवस्थाएं बनती जाती हैं। तो उनसे घबराने की ज़रूरत नहीं होती, बल्कि उनको समझ के धैर्य से उन अवस्थाओं को पार करने की ज़रूरत होती है। और किन किन अवस्थाओं से होके गुजरते हैं, इनको हम एक एक करके लेते हैं। इनमें कुल पांच अवस्थाएं होती हैं, जहां जब हम मन का निग्रह करने लगते हैं तो पांच अवस्थाओं से होके वो आदमी गुजरता है। पहली अवस्था है क्षिप्त।
क्षिप्त का अर्थ है कि मन किसी एक विषय में कुछ पल के लिए रहता है और फिर दूसरे विषय में भाग जाता है। यानी मन पूरी तरह चंचल होता है, किसी भी एक विषय में किसी भी एक जगह पर बहुत देर तक नहीं रुकता और एक विचार के बाद दूसरे विचार में और दूसरे के बाद तीसरे विचार में आप ये समझ सकते हैं कि लगातार भागता रहेगा। तो इसलिए ये इसकी पहली अवस्था है। दूसरी अवस्था है मूड। मूड की अवस्था में मन के अंदर आलस्य रहेगा। मन के अंदर जब आलस्य रहेगा तो उसको एक निद्रा की भी शिकायत बननी शुरू होगी। इसलिए मन के अंदर जब आपके शरीर में आलस्यपन महसूस हो और आपको निद्राओं का ज़्यादा प्रभाव लगे तो आप ये समझ लेना कि आप मूड अवस्था के अंदर हैं और आप अपने विचार से, आप अपने आत्मबल से इस अवस्था पे काबू पा सकते हैं। आप अपने दृढ़ विचारों से अपने आलस्य को और अपनी निद्रा को दूर कर सकते हैं। इसलिए जब इस तरह की अवस्था बने तो इसमें भी आपको किसी तरह की कोई परेशानी महसूस नहीं करनी है, बल्कि अपने आत्मबल के आधार पर आप इसके ऊपर विजय पाएं और आगे बढ़ें। तीसरी अवस्था है वो है विक्षिप्त। इसमें विक्षिप्त की अवस्था में मन किसी एक विषय में कुछ समय तक रुकता है और फिर दूसरे विषय में चला जाता है। यानी विषय जरूर रहेगा, यहाँ तक विषय नहीं छूटे हैं मन के, और मन लगातार किसी एक विषय में और फिर दूसरे विषय में लगातार चलता रहेगा, लेकिन इसमें चंचलता की जो गति है वो धीमी हो जाएगी। किसी एक विषय में ये लंबे समय तक रुकेगा, थोड़ा लंबे समय तक रुकने के बाद फिर दूसरे विषय के ऊपर चला जाएगा। इस प्रकार की जब अवस्था बने तो वो विक्षिप्त की अवस्था कहलाती है। अब चौथी अवस्था है वो है एकाग्रता। एकाग्र होने का ये है कि मन किसी एक विषय में बहुत लंबे समय तक रुकना शुरू हो जाता है। यानी जब आपने तीन अवस्थाएं पार कर दी और मन को लगातार रोकने के प्रयास में आप लगे रहे, इन तीनों अवस्थाओं को पार करने के बाद जो आपकी चौथी अवस्था बनेगी वो बनेगी एकाग्रता की। एकाग्रता में कि आपका मन किसी एक विषय में लगातार लंबे समय तक रुकेगा और उसके कुछ समय बाद फिर स्थिति में परिवर्तन होगा। इसका अर्थ ये हुआ कि एकाग्रता में भी मन की चंचलता पूर्णतः शांत नहीं हुई है। यहाँ पर इतना अंतर ज़रूर है कि चंचलता की जो गति थी वो बहुत धीमी हो जाती।
अब इसका पांचवा जो अवस्था है वो है निरुद्ध की अवस्था। निरुद्ध का अर्थ होता है कि मन बिना किसी विषय के भी शांत हो जाता है और उसकी चंचलता न के बराबर रह जाती है और वो बहुत शांत चित्त रहने के कारण किसी एक ही बिंदु पर काफ़ी लंबे समय तक टिक जाता है। और जब ये अवस्था आ जाती है तो आप ये समझिए कि आपके विचार जिस भी बिंदु पर आप विचार करेंगे और जो भी संकल्प आप लेंगे तो आपका मन उसी संकल्प में, उसी विचार में लंबे समय तक रुका रहेगा और दृढ़ता से आप अपने विचारों के अनुसार कार्य करने में सक्षम हो जाएंगे। और यदि कोई ध्यान योगी है तो वो धीरे धीरे ध्यान करते करते अपने आत्मदर्शन और अंत में परमात्मा के दर्शन करने में सक्षम हो जाता है। अब हम बातचीत करते हैं <clears throat> इन अवस्थाओं को जानने के बाद, मन के ये स्थितियों को समझने के बाद अब हम बात करेंगे योग की। जैसा हमने बताया कि मन का निग्रह करना और उसको ईश्वर में विलीन कर देना, यही योग है। जब ये योग की अवधारणा बनी तो इसके जो प्रवर्तक रहे महर्षि पतंजलि जी, उन्होंने इसको, इस साधना को सुगम बनाने के लिए योग को आठ अंगों में बांट दिया। आठ अंगों में बांट दिया तो उसका पहला जो अंग है वो है यम। आज इस वीडियो में हम केवल यम को समझेंगे। यम क्या है? यम हिंदू सनातन धर्म के अनुसार मृत्यु के देवता को माना गया है। अब योग में मृत्यु के देवता की कल्पना क्यों? क्योंकि जैसा आप इस दुनिया में देखते हैं कि मृत्यु कभी भी हो जाती है, चाहे दिन हो, रात हो, सुबह हो, शाम हो, उसमें कोई दिन का, कोई रात का, कोई पल, कोई वक्त नहीं टलता। और हम ये मानते हैं, हिंदू सनातन धर्म में ये मान्यता है कि जब किसी भी जीव का प्राण छूटता है तो उस समय यम या यम के दूत उसको लेने आते हैं, उस जीव को और लेके जाते हैं। जब हम इस कल्पना को करते हैं तो जिस तरह से यम बिना किसी थकान के, बिना किसी आलस्य के, बिना किसी लापरवाही के अपना ये दायित्व पूरी तत्परता से निभाते हैं, उसी प्रकार यम के अंदर जो बिंदु समझाए गए हैं, प्रत्येक साधक को उन सभी बिंदुओं पर उसी तत्परता से काम करना है, उसी कठोरता से काम करना है। इसीलिए इसको यम का नाम दिया गया है। यम में पांच बिंदु हैं। पांच बिंदुओं में सबसे पहला बिंदु है अहिंसा।
अहिंसा और हिंसा, इसको समझ लें। हिंसा का अर्थ केवल किसी जीव की हत्या करना ही नहीं है। जीव की हत्या करना तो हिंसा है ही, लेकिन वो वहीं तक सीमित नहीं है। यानी किसी जीव को किसी तरह से प्रताड़ना करना, कष्ट देना, ये भी हिंसा का ही एक अंश है, अंग है। लेकिन एक पुरुष को, नर को, जो बुद्धिमान जीव माना गया है, उसको कभी किसी जीव को कोई पीड़ा या कष्ट नहीं देना चाहिए। उसकी हत्या करना या उसके वध करना, ये तो बहुत दूर की बात हो। इसीलिए आप किसी जीव को प्रताड़ना दिए बिना आप अपना जीवन निर्वाह करें, इसी का नाम अहिंसा है। और इसका उसी कठोरता से पालन करना है कि भूल कर भी आप किसी जीव के लिए प्रताड़ना या कष्ट का कारण ना बने। इसका दूसरा यम का जो दूसरा बिंदु है वो है सत्य। सत्य का क्या मतलब है यहाँ पे? सत्य का अर्थ है कि आदमी अपने विचार और बोले जाने वाले शब्द यानी वाणी और शरीर से होने वाले कर्म यानी कायिक कर्म, इनके अंदर उसकी एक रूपता होनी चाहिए। जो वो सोचे वैसा वो बोले और जैसा वो बोले वैसा ही करे। या इसको दूसरे विपरीत शब्दों में लेके आए तो जैसा वो करता है वैसा ही दुनिया के सामने बताए और उसी के अनुरूप अपना काम आगे विचार करे। यानी विचारों में, वाणी में और कर्म में एक रूपता स्थापित करने का नाम सत्य है। इसी का नाम सत्य होने से आपके मन में किसी तरह का भय नहीं रहता। नॉर्मली आदमी कहते कुछ हैं, करते कुछ हैं, इससे उनके मन में एक अनजाना भय बना रहता है कि कहीं उनका भेद ना खुल जाए। लेकिन जब आप इस प्रकार से सत्य का पालन करेंगे तो आप इस भय से मुक्त रहेंगे और बिना किसी कुंठा के आप अपना जीवन व्यतीत करेंगे। अब इसका तीसरा बिंदु है, वो है अस्तेय। अस्तेय का अर्थ होता है कि आप दूसरे के धन को हड़पने का प्रयास ना करें। आपके बहुत सारे मित्र, पड़ोसी या कोई भी ऐसा व्यक्ति जिसको आप जानते भर हैं या नहीं भी जानते हैं, लेकिन उसके घर के आसपास से गुजरते हैं, उसकी बड़ी बिल्डिंग, उसकी बड़ी गाड़ियाँ या उसके पास ऐसा आभास होता है कि वो बहुत पैसे वाला आदमी है, तो उसका किसी तरह से धन हड़पने का प्रयास नहीं करना चाहिए, न ही उससे ईर्ष्या रखनी चाहिए। आप ये मानिए कि प्रकृति ने आपका भाग भी यहाँ निर्धारित किया है, आप मेहनत करके उसे पाएँ और अपनी मेहनत से ही लगातार पाते हुए आप अपने आप को समृद्ध और खुशहाल बनाएं। इसी का नाम अस्तेय है, यानी किसी दूसरे का धन हड़पने का, उधार मांग के ना देना या चोरी से उसका धन निकाल लेना, या किसी और रिश्वत के बहाने किसी से धन हड़पना, ये सब ऐसे कारण हैं जो आपके लिए आगे चल के परेशानी का कारण बन सकते हैं और इसको त्यागना ही आपके लिए सबसे बेहतर होगा। और इसीलिए योग में अस्तेय भी एक बिंदु रखा गया है और इसका भी उसी कठोरता और दृढ़ता से पालन करना है। अब इसका चौथा बिंदु है, वो है ब्रह्मचारी। ब्रह्मचर्य का अर्थ क्या होता है? अब हम ब्रह्म को समझते हैं। ब्रह्म उस विशाल तत्व का नाम है जो स्वयं तो विशाल है ही और अपने साथ मिलने वाले सूक्ष्म से सूक्ष्म, छोटे से छोटे पदार्थ को भी उसी विशालता का रूप दे, उसका नाम ब्रह्म है। अब यह समझ में आने की बात नहीं होगी, लेकिन थोड़ा समझें। जैसे आसमान से एक बूंद रेत में गिरे तो उसका कोई महत्व नहीं है, वो उसी समय सूख जाएगी। परंतु यदि वही एक बूंद किसी सागर में जाके गिर जाए तो वह सागर का रूप बन जाती है। इसलिए उस बूंद के लिए सागर ब्रह्म का रूप है। हमारे आत्म तत्व का वो विराट सत्ता, जो चेतन सत्ता हुआ है, उसका हम अंश हैं और उस अंश को हम ब्रह्म स्वरूप भी मान सकते हैं या जीव भी कह सकते हैं या उसको हम आत्मा भी कह सकते हैं। ये आत्मा उसी परम विराट चेतना का एक अंश है, यानी ब्रह्म का स्वरूप है, उसी का प्रतिबिंब है। और मन, बुद्धि, चित्त, अहंकार, ये चार पांच तत्व, पांच तत्व में यही है पृथ्वी, अग्नि, जल, वायु और आकाश। पांच और चार नौ, पांच विकार, काम, क्रोध, मद, लोभ, मोह। पांच तन मात्राएं, रूप, रस, गंध, श्रवण और स्पर्श। साथ ही आप इन सब का त्याग करने के बाद फिर पांचों कर्मेंद्रिय और पांचों ज्ञानेंद्रियां, दसों इन सब चीजों को ऊपर उठ करके जब आप अपने आत्मा के अंदर चले जाएं तो वो ब्रह्म का पालन करना, यानी ब्रह्म में आचरण विचरण करना ही ब्रह्म का ब्रह्मचर्य का पालन है। परंतु इस संसार में गृहस्थ व्यक्ति के लिए संभव नहीं है, इसलिए संयमशीलता के साथ अपने भोग विलास करना ये भी एक ब्रह्म का रूप है, लेकिन संयमशीलता के साथ। तो इसीलिए ब्रह्मचर्य का अर्थ यही है यहाँ पे कि आप संसार में अत्यधिक सुखोपभोग का परित्याग करें और मर्यादित रहते हुए इन सभी चीज़ों का उपभोग करके अपने जीवन को सुखद और सरल बनाएं। इस यहाँ पर इसी ब्रह्मचर्य का अर्थ यही है। आप पांचवा बिंदु है अपरिग्रह। अपरिग्रह का अर्थ यही है कि आपके सामने संसार में जो भी कष्ट पैदा हो, उस कष्ट को देख के भी आप अपनी मन से, अपनी वाणी से और अपने शारीरिक कर्म से विचलित न हो, यानी किसी तरह के भय या दबाव में न आए। इसी का नाम अपरिग्रह है। आशा है आप सबको आज ये बिंदु समझ में आए होंगे। इनके ऊपर हमारा ये वीडियो देखने के बाद आप सभी बातों पे चिंतन करें, मनन करें और फिर आपके मन में यदि कोई सवाल आता है तो आप कमेंट बॉक्स में जाके प्रश्न अवश्य डालें। तो मैं आपको कल अगले बिंदु में नियम के बारे में बताऊंगा, जो अष्टांग योग का दूसरा अंग होगा। जब हम इस तक पहुँचें तब तक आप इसके ऊपर चिंतन करें, मनन करें और अपना सवाल हमें भेजें। इसलिए मेरा आपसे ये अनुरोध भी है, यदि आपको ये वीडियो अच्छे लगते हैं तो कृपया आप हमारे इस वीडियो को शेयर करें ताकि अधिक से अधिक लोग इसको देख करके लाभान्वित हो सकें। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।